हाय एवरीवन, आप सब कैसे हैं? I hope you all are fine. मैं हूं Anjali, vlogger Anjali चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूं, जैसे कि आपने टाइटल में देख ही लिया है, यह है एक कप उड़द की दाल, तीन कप यहाँ पे मैं डाल रही हूँ राइस। और इन सबको बहुत अच्छे से मैं भिगो के, अच्छे से मतलब इनको धो के, तीन चार बार धोने के बाद ये मैंने एक कप ले लिया है पोहा। एक कटोरी ले लीजिएगा, उसी से सारे नाप कर लेना। तो एक कटोरी मैंने यहाँ पे पोहा डाल दिया है चावल में और चौथाई चम्मच यहाँ पे मेथी दाना डाल दिया है दाल में। इसको ओवरनाइट सोक कर लिया है और ये सोकिंग के बाद देखिए ये है आठ दस घंटे के बाद दाल इस तरीके की हो गई है और इसे इस तरीके से छन्नी से निकालेंगे, पानी नहीं डालेंगे और पीसेंगे बढ़िया करके, एकदम स्मूथ पेस्ट बन जाना चाहिए। देखिए इस तरीके से, ठीक है। ज़रूरत लगे तो एक आध चम्मच पानी डाल सकते हैं। सारी दाल मैंने पीस लिया यहाँ पर और इस तरीके से थोड़ा फेंट लेंगे इसको एक दो मिनट के लिए। और ये हो गए हैं चावल। इन चावल को भी हमने चेक कर लिया है, ये देखिए सॉफ्ट हो गए हैं बिल्कुल। ये भी आठ दस घंटे के लिए सोक कर दिए थे दोनों चीज़ें एक साथ और ये बढ़िया हो गए हैं एकदम सॉफ्ट। अब बस इसको भी इसी तरीके से छन्नी से निकालेंगे इसका पानी ऐसे, और बिना पानी के हम इसे बढ़िया करके पीस लेंगे। जितना जितना फाइन अच्छा आप पीस पाओगे उतना बढ़िया है। तो इस तरीके से हम इसे पीस लेंगे। देखिए मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है इसमें और इसी में ये पिस गया है। तो ये सारे चावल और दाल पिस गए हैं, दोनों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है बढ़िया करके। थोड़ा दो मिनट तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से इस तरीके से फेंट भी दिया था ताकि दाल चावल बढ़िया से सब मिक्स हो जाए। ये देखिए इसको छोड़ देंगे हम आठ दस घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए। और अब ये देखिए फर्मेंट होने के बाद का रिजल्ट, ये इस तरीके से फूल गई है। थोड़ी सर्दियाँ हैं तो थोड़ा कम फर्मेंट हो रहा था। और जब हम आठ दस घंटे बाद इसे दोबारा से एक बार और पीसेंगे, बिना पानी डाले, मैं पानी नहीं डाल रही हूँ कहीं भी, बिना पानी डाले मैंने इसे दोबारा से पीसा। देखिए इस कंसिस्टेंसी पे आना चाहिए, जैसे चम्मच पे ये बैटर आ रहा है ना, इस तरीके से गिरना चाहिए। ठीक है, जार को धो के जरा सा दो चम्मच पानी मैंने इसमें डाल दिया है, अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। बैटर हमारा हो गया तैयार डोसे बनाने के लिए। चलिए जब तक सांभर और चटनी बनाते हैं, इसको रख देते हैं एक तरफ ढककर। यहाँ मैं बना रही हूँ चटनी। आधा मैंने कोकोनट ले लिया है और आधा कप ही मैं यहाँ पे पीनट ले रही हूँ। पीनट को रोस्ट कर लीजिए, अगर रोस्ट है आपके पास पहले से ही तो मत करना। पीनट को अच्छे से मैंने रोस्ट कर लिया है और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कोकोनट और ग्रीन चिली। जार में पानी डाल के थोड़ा सा पीस लिया है। और यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ कि ये मैंने सारी जो है ना इसकी स्किन हटा दी है पीनट की। इस तरीके से रगड़ेंगे, थोड़ा फटकेंगे तो सारी जो इसके चिक्कल है ना हट जाएंगे। ज़्यादातर जितने हट जाएं ठीक है, नहीं हटे तो थोड़े बहुत कोई बात नहीं। इस तरीके से जार में हम इसे डाल देंगे और इसे भी दो चम्मच पानी डाल के बढ़िया से पीस पीस लेंगे, बहुत बढ़िया करके पीस लेंगे।
और अच्छी सी हमारी ये चटनी जो है देखिए पिस के तैयार हो गई है। अब इसमें बनाते हैं एक तड़का, दो चम्मच ऑयल ले लिया मैंने। यहाँ डाला है आधी चम्मच बड़ी वाली राई जो होती है वो डाली है, थोड़े से करी पत्ता डाले हैं दस। और यहाँ पर इसे बढ़िया सा हमारा तड़का तैयार हो गया। हरी मिर्च तो हमने वैसे भी पहले ही डाल दी थी पिसने में। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे यहाँ पर। और वो हो गई हमारी चटनी तैयार। अब बस हम यहाँ बना रहे हैं पनीर। यहाँ पे मैं बना रही हूँ पनीर का मसाला। मैंने पाँच छः चम्मच ऑयल में दो चम्मच जीरा डाल के तीन प्याज को बारीक काट लिया है, हरी मिर्च दो तीन को काट के अच्छे से इस तरीके से सौते कर लेंगे। बढ़िया से थोड़ा सा गोल्डन हो जाए ये हल्का सा। और अब इसमें डाल देंगे तब पनीर मसाला। दो चम्मच मैं पनीर मसाला ऐड कर रही हूँ यहाँ पर। देखिए इस तरीके से और इसे भी भून लेंगे। यहाँ पर बेसिक मसाले हम डालेंगे थोड़े से। एक चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ, एक चम्मच लाल मिर्च है। सारे मसाले मैं लिख रही हूँ, स्क्रीन पे देख लीजिएगा। दो चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें कोरिएंडर पाउडर, यानी सूखा धनिया, और यहाँ पे जो है मैं डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच ही मैं डाल रही हूँ यहाँ पे मैंगो पाउडर मतलब अमचूर पाउडर। और इस सबको बढ़िया से ज़रा आधे सेकंड के लिए ऐसे भूनेंगे, सारे मसाले बढ़िया से भुन जाएँ। उसके बाद मैं डाल दिया इसके अंदर थोड़ा सा धनिया, चॉप करके अच्छे से धो के थोड़ा सा फ्रेश धनिया डाल देंगे, बढ़िया खुशबू आती है, इससे अरोमा आता है। और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे इस तरीके से, बिल्कुल बढ़िया करके। देखिए कितना यमी लग रहा है। ये है आधा किलो पनीर जिसे मैंने अच्छे से ना क्रम्बल कर लिया है, ऐसे ही हाथ से तोड़ लिया था बस, और इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये बहुत बढ़िया करके हम इसे भून लेंगे ज़रा एक मिनट के लिए। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी, ताकि इसमें थोड़ा और रिचनेस आ जाए और बढ़िया से ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएँ। और हमारा हो गया पनीर का मसाला तैयार। एक साइड रख लेंगे। ये मैं बना रही हूँ सांभर। सांभर के लिए मैंने एक कप तूर दाल, आधा कप मसूर दाल दोनों को अच्छे से जो है धो के चार पाँच बार और इसमें पाँच छः गुना पानी डाल के और एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च, हल्दी डालकर और ये मैंने डाल दिया है पम्पकिन इसके अंदर आधा किलो। सारे मेजरमेंट मैंने स्क्रीन पर लिख दिए हैं और डाल के उसे सिमर गैस पे हमने जो है ना पकने के लिए रख दिया है। ये गाजर, शलगम और आलू है। वेजिटेबल्स आप कोई भी डाल सकते हो जो आपके पास हो, जो आपको अच्छी लगती हो, वो आप इसमें कट करके डाल सकते हो। तो यहाँ मैंने डाला एक आलू, गाजर और शलगम। इन सबको अच्छे से मैंने काट के इस दाल के साथ ही डाल दिया है और मैं इसे प्रेशर कुक नहीं कर रही हूँ, सिम गैस पे बना रही हूँ धीरे धीरे, क्योंकि इस तरीके के बने हुए सांभर का टेस्ट ही गजब होता है। तो इस तरीके से आप इसे एक साइड में कुक होने के लिए रख दीजिए। पंद्रह बीस मिनट बाद आप देखोगे कि देखिए कुछ सब्जियाँ जो हैं इस तरीके से कुक हो गई हैं और दाल भी इसकी थोड़ी थोड़ी गल गई है। तो अभी तो सांभर बहुत पकेगा तो अपने आप ये सारी चीज़ें गल जाएँगी, ठीक है, और बढ़िया होती जाएँगी। लेकिन जब दाल और सब्ज़ी गल जाए उसके बाद हम ये पचास ग्राम इमली मैंने पहले ही भिगो के रख दी थी पानी में, उसे अच्छे से मैश करके और इस तरीके से छान के ना पानी में इस तरीके से हम छन्नी से छान के सांभर में इसको ऐड कर देंगे। ये भी पकती रहेगी और इसका भी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने डाल दी है इमली और उसके बाद ये पक रही है, तकरीबन 10-12 मिनट हो चुके हैं इसे पकने में। अब बनाते हैं एक बढ़िया सा तड़का, तीन टमाटर करी लीव्स और यहाँ पे मैंने चार पाँच चम्मच ऑयल में एक मस्टर्ड सीड डाला, एक चम्मच तीन चार लौंग डाली हैं, ज़रा से मेथी दाना डाला है और बिल्कुल ज़रा सी अजवाइन डाली है। सारे मेज़रमेंट स्क्रीन पे लिखे हुए हैं और एक चम्मच जीरा डाला है। यहाँ पे डाल के इसको अच्छे से हम ज़रा बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे हमारे गैस है इस समय सारे तड़के के लिए। और चार पाँच बड़ी लाल मिर्च डाल के थोड़े कड़ी पत्ता डाल देंगे यहाँ पर और मैंने डाल दिए टमाटर। यहाँ पे अच्छे से इसे बहुत बढ़िया करके सौते करेंगे। देखिए इस तड़के में आप साबुत दालें भी डाल डाल सकते हो, जैसे उड़द की दाल एक चम्मच एक चम्मच चने की दाल, वो बहुत बढ़िया टेस्ट करती है। तो वो मैंने नहीं डाला है यहाँ पे फ़िलहाल। और ये चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च और इसे बहुत बढ़िया करके हम जो है मिक्स कर लेंगे। ये लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए ढक के रखेंगे और देखिए टमाटर गल गया है, थोड़ा से मैश करेंगे। यहाँ मैं डाल रही हूँ दो चम्मच सांभर मसाला। एक्चुअली सांभर मसाला में सारी दाल वगैरह डली भी होती हैं, परफेक्ट होता है ये, तो कोई और चीज़ डालने की ज़रूरत है नहीं इसमें, इसलिए मैंने कुछ नहीं डाला है। ठीक है, सांभर मसाला डालने के बाद एक मिनट तक भूनेंगे। इस तरीके से ऑयल सेपरेट हो जाना चाहिए मसाले में से सारा। और बस ये हुआ है मसाला तैयार। ये देखिए इस तरीके से मैं सारा मसाला जो है ना ये सांभर के अंदर डाल रही हूँ। ये देखिए इस कढ़ाई को भी थोड़ा पानी डाल के इसमें से भी सारा मसाला हम ले लेंगे और इस तरीके से इसको धो पोछ के ना <laughs> इसी के अंदर डाल देंगे सांभर में। और बस यहाँ पे लो मीडियम फ्लेम है, अभी से हम पकने देंगे कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक ऐसे ही लो फ्लेम पे, ताकि सारे तड़के का फ्लेवर दाल में, सब्जी में, सब में आ जाए अच्छी तरीके से। एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया है, नमक टेस्ट कर लीजिएगा पहले। मैंने यहाँ एक चम्मच नमक डाल दिया है और उसके बाद बस इसको अब हम सिमर पे छोड़ देंगे, इसी तरीके से ये पकता रहेगा। तो अब हम बना लेते हैं डोसे। हमारा हो गया है सांभर तैयार, पंद्रह बीस मिनट बाद वो तैयार है। तो देखिए यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ कि यहाँ पे मैंने तवा गरम कर लिया अच्छे से और फिर लो फ्लेम कर दिया है। उस पर डाला मैंने पानी का चीटा और वाइप कर दिया उसको। उसके बाद एक लेडर भर के ये हमने बैटर लिया है और इसको इस तरीके से फैलाएंगे। देखिए धीरे धीरे पहले सेंटर में जगह बनाएंगे इस तरीके से और फिर ये एकदम से क्विक फटाफट से फैलाना है इसको इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे लो मीडियम फ्लेम ही गैस होनी चाहिए और बढ़िया करके आप इसे इस तरीके से फैला लीजिए। जितना बड़ा आपका तवा है फ्लैट तवे पे बढ़िया बनेगा और आयरन के तवे पे तो बहुत ही बढ़िया बनेगा। नॉन स्टिक पे भी आप बना सकते हो, उस पर तो और भी अच्छा बनेगा। तो बस अब ये थोड़ा सा जैसे ही इसका ऊपर कलर डार्क हो जाए डोसे का, थोड़ा सा ना पक जाए, तो बस हम इसमें डाल देंगे ऑयल या बटर जो आपको चाहिए। फ्लेम यहाँ पे लो मीडियम ही है अभी तक। और बस इस तरीके से देखिए कुक हो गया है, हमें दिखने लग गया है ऊपर से ही कि नीचे से सिक गया है। बस साइड्स इसकी स्क्रेप कर देंगे इस तरीके से। देखिए कितना बढ़िया निकल के आ रहा है ना, एकदम फर्स्ट क्लास।
अगर फ़र्स्ट डोसा आपका चिपकता है तवे पे तो परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। आप उसको जब सेकंड टाइम डोसा बनाएँगे उस तवे पर आराम से वो छुट जाएगा। देखिए कितना बढ़िया पेपर वाला, बिल्कुल पेपर जैसा क्रिस्प हमारा डोसा यहाँ बन के तैयार हुआ है। और यहाँ मैं डाल रही हूँ उसमें तीन चार चम्मच पनीर की स्टफिंग, जितनी आप मर्ज़ी चाहें भर सकते हो उसके अंदर। और ये देखिए इस तरीके से हमने इसे फोल्ड कर दिया दोनों तरफ़ से। और लीजिए हो गया है डोसा तैयार, एकदम बढ़िया। ऐसे ही आप सारे डोसे बना लीजिए। इतना क्रिस्पी है, ठंडा होने के बाद भी क्रिस्पी रहा, कोई इसमें ये नहीं था कि ठंडा होने के बाद भी ये जो है मीन्स सौगी हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा। और ये देखिए इसी तरीके से सारे डोसे आप बना लीजिए और बहुत बढ़िया बनेंगे, एकदम परफेक्ट। पूरी रेसिपी बहुत परफेक्ट है और इसको ज़रूर फॉलो करना। और ये रेसिपी में कम से कम बहुत सारे डोसे बन गए थे, मतलब ये समझिए इसमें सात आठ लोग आराम से खा लेंगे, ये इतना बन गया था। तो अगर आप कम बनाना चाहते हो तो सारी चीज़ें आधी आधी कर लेना मेज़रमेंट में से, ठीक है। और ये देखिए कितनी बढ़िया क्रिस्पी एकदम छेद छेद दिख रहे हैं ना इसके अंदर, डोसे के अंदर, बिल्कुल पेपर थिन क्रस्ट डोसा बना है, बहुत अच्छा सांभर बना है, टेस्टी और यमी, और चटनी का तो जवाब ही नहीं, बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है। तो बनाइएगा ज़रूर और बहुत अच्छी रेसिपी है, तो इसको आप ज़रूर बनाइएगा और इंजॉय कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और फ्रेंड्स और फैमिली में वीडियो शेयर भी कीजिएगा अगर आपको अच्छी लगी। और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर करके बताना कि कैसी बनी और कैसी लगी आपको ये रेसिपी। देखिए कितना बढ़िया है ना एकदम, आप देख रहे हो ना इसमें होल है ना, बिल्कुल बाज़ार से भी अच्छा टेस्ट और हाइजीन और बहुत ही बढ़िया यमी, सुपर यमी। ये मैंने नए साल पे बनाया था। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Bye bye.